EVS के Part =2 में आपका स्वागत है। एज वी ग्रो यानी शिशु की वृद्धि कैसे होती है अभी हम वह देखेंगे। A little baby is born, born यानी कि जन्म लेना, न्यू बॉर्न बेबीज यानी कि जो छोटा बच्चा होता है वह जन्म लेता है। एवरीवन is happy. अगर देखो बच्चों, हमारे फैमिली में किसी भी छोटे से बच्चे ने अगर जन्म लिया तो हमें क्या होता है, बहुत आनंद होता है, बहुत खुशी होती है। एवरीवन is happy यानी हम सब, हमारा जो पूरा परिवार है वह आनंदमय हो जाता है। The mother lovingly takes care of her baby. और माँ अपने उस नन्हे बच्चे की क्या करती है, बहुत ममता से उसकी ध्यान कर रखती है, उसका ख्याल रखती है। She baths the baby every day. Bath यानी के नहाना, वह प्रतिदिन, एवरी डे यानी के प्रतिदिन, वह अपने शिशु को प्रतिदिन क्या करती है, नहलाती है। She feeds it milk when it is hungry. Hungry यानी के भूख लगना। अगर उस शिशु को भूख लगती है तो वह क्या करती है, मिल्क यानी कि उसे दूध पिलाती है। She sings it to sleep with. देखो वह क्या क्या करती है वह हम यहाँ पे देख रहे हैं। वह क्या करती है, अपने बच्चे बच्चों का अच्छे से ख्याल रखती है, उसके बाद उसको रोज समय से नहलाती है और जब यदि उसे भूख लगती है तब वह क्या करती है, उसे खाना भी खिलाती है। और, और उसके बाद she sings it to sleep with जो लव लेबीज होता है यानी कि उसे हम कहते हैं अंगाई, यानी कि जो गीत होता है, लोरिया होती है, वह उसे गाकर क्या करती है, वह सुनाती है। स्लोली the baby grows, और धीरे धीरे वह क्या होता है, ग्रोज यानी कि बढ़ना, उसकी ब, क्या होती है उस शिशु की बढ़, वह शिशु धीरे धीरे बढ़ने लगता है। It becomes taller, its weight also increases. और क्या होता है, टॉलर यानी कि वह धीरे धीरे क्या लगता करने लगता है। देखो यह छोटा सा बच्चा है, फिर वह ऐसा होता है, ऐसा होता है, और उसकी माँ उसे खिलाती है, रोज नहलाती है, उसका ख्याल रखती है और वह टॉलर होता है यानी कि धीरे धीरे वह बढ़ने लगता है और उसका वेट जो वजन होता है वो भी क्या होता है बच्चों, बढ़ने लगता है। ये सेम प्रोसेस हमारे बारे में भी हुई है। As the baby grows up it learn to crawl. Crawl यानी कि रांग, और शिशु क्रमशः बड़ा होने लगता है और वह रांग यानी कि वह अच्छी तरह से चलने भी लगता है। Its teeth come out Come out one by one, और उसके जो दांत होते हैं वह वन बाय वन आने लगते हैं। Then it learns to stand and later to walk, और वह क्या करता है, बड़ा होना सीखता है और, और वह स्टैंड लेटर टू वॉक यानी कि वह लड़खड़ाते हुए चलने लगता है। धीरे धीरे वह चलने की भी कोशिश करता है। All this while it gains in height and weight, और बाद में वह लड़खड़ाते हुए क्या करता है, चलने भी लगता है और बढ़ने भी लगता है। और उसकी जो हाइट और वेट होता है वो भी क्या होता है बच्चों, अप ऑफकोर्स वह भी बढ़ने लगता है। The baby learn to recognise, recognise यानी कि पहचानना, रिकॉग्नाइज इट्स मदर, और वह धीरे धीरे जो लेडी अपना ख्याल रखती है वह उसे पहचानने लगता है, यानी कि वह क्या करता है बच्चों, धीरे धीरे अपने मदर को पहचानने लगता है। It learn to recognise other people, और उसी प्रकार वह धीरे धीरे करके क्या करता है, अन्य लोगों को, अदर पीपल्स यानी कि अन्य लोग, अन्य लोगों को भी वह पहचानने लगता है। It begins to have other foods, और वह क्या करता है, धीरे धीरे उसकी माँ को पहचानता है, अदर पर्सन को भी पहचानने लगता है और कुछ अन्य आहार भी। और क्या होता है, begins to have other foods, और उसकी जो माँ है उसे अदर फूड्स भी खाने को देने लगती है। Mother feeds the baby rice with milk, और क्या करती है उसके बाद वह घर के अन्य लोगों को पहचानने लगता है, वह कुछ अन्य आहार को भी खाने लगता है और धीरे धीरे वह क्या करता है, बोलने भी लगता है। बेबी राइस विथ मिल्क, वह राइस विथ मिल्क यानी कि जो राई भात होता है उसमें मिल्क डाल के भी वह खाने लगता है, उसकी मदर उसे राइस मिल्क भी देती है। और gradually it begins to speak, और धीरे धीरे उसमें क्या होने लगता है बच्चों, परिवर्तन होने लगता है। उसकी माँ उसे क्या देती है, दूध भात भी खिलाती है और अन्य आहार भी उसे धीरे धीरे देने लगती है। और उसके बाद वह क्या करता है, स्पीक यानी कि वह धीरे धीरे बोलने भी लगता है। क्या करता है वह, धीरे धीरे बोलने लगता है। अभी next, whether it is a boy और girl, nature does not differentiate between the two in their growth. देखो ग्रेजुअली यानी धीरे धीरे वह क्या होता है, वह धीरे धीरे क्या करने लगता है बच्चों? बोलने लगता है। वह धीरे धीरे बोलना भी सीखता है। और लड़का हो या लड़की, वृद्धि होते समय प्रकृति दोनों में किसी प्रकार का भेदभाव नहीं करती है। डिफरेंशिएट बिटवीन यानी कि जो उनमें बदल होते हैं, लड़का हो या लड़की हो, लेकिन जो पर्यावरण होता है, जो निसर्ग होता है, वह उनमें जो प्रकृति होती है उनमें भेदभाव नहीं करती है। दोनों में जो परिवर्तन है वह सेम प्रकार से होता है। When they become bigger they are not babies any longer. कुछ कुछ और बड़ा होने पर वह शिशु नहीं रह जाता, छोटे बच्चे से वह किशोर हो जाता है। दोनों में भेदभाव नहीं करते हैं, दोनों की जो, जो दोनों में जो डिफरेंस है वह सेम तरीके से होता है। A little boy becomes a big boy, a small girls become a big girl. और जो छोटे बच्चे होते हैं वह सदा ही छोटे रहते हैं क्या? वह सदा ही शिशु रहते हैं क्या? नहीं, वह छोटे बच्चे से किशोर और किशोरी हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? देखो यहाँ पे बहुत छोटे थे, लेकिन यहाँ पे वह किशोर और किशोरी यानी कि वह क्या हो गए बच्चों? बड़े हो जाते हैं। लड़का हो या लड़की दोनों बड़े होते हैं। At the age of six children start school. और आयु के सिक्स ईयर में वह क्या करते हैं? स्कूल में जाने लगते हैं। आप लोग भी जाते हो ना, वो भी पाठशाला में जाने लगते हैं। They keep growing in height until the age of eighteen. और आयु के अठारह वर्ष तक युवक युवतियों की ऊंचाई बढ़ती रहती है। उनकी हाइट कब तक बढ़ती है बच्चों? एटीन ईयर तक। आप लोगों की भी जो हाइट है वह कब तक बढ़ेगी? जब तक आप लोग एटीन ईयर के हो जाते हो तब तक आपकी हाइट बढ़ेगी, उसके बाद नहीं बढ़ती है। Until forty years of age a person remains fit. और आयु के चालीसवें वर्ष तक मनुष्य का स्वास्थ्य प्राय उत्तम बना रहता है। कितने ईयर तक? फोर्टी यानी कि चालीस चालीसवें वर्ष तक मनुष्य बहुत फिट रहता है, बहुत तंदुरुस्त रहता है। There is no gain in height but weight keeps increasing. और उत्तम जो आयु के चालीस वर्ष तक मनुष्य का स्वास्थ्य कैसा रहता है? बहुत उत्तम बना रहता है। और ऊंचाई न बढ़ने पर भी वजन प्राय बढ़ता रहता है और उनका जो वजन है वो भी इंक्रीज होता है। Good habits and good food help to maintain good health. We benefit from regular exercise. और अच्छी आदतों और अच्छे आहार, गुड हैबिट यानी कि आदत, अच्छी आदत और अच्छे आहार के कारण स्वास्थ्य उत्तम बने रहने में क्या होती है, सहायता मिलती है। यदि आप लोगों ने अच्छी एक्सरसाइज की बच्चों, गुड हैबिट्स जो अच्छी आदतें है, है उनका स्वीकार किया और जो आहार होता है वह अच्छे से लिया, जो सब्जी रोटी है सब प्रकार की आप लोगों ने खाई तो अपना स्वास्थ्य कैसा रहता है, बहुत तंदुरुस्त रहता है और आप लोग बहुत फिट रहते हो। और उसके बाद बेनिफिट फ्रॉम रेगुलर एक्सरसाइज यानी कि व्यायाम, और नियमित व्यायाम करें तो उसका लाभ हमें अवश्य होता है। Even after forty years of age there are changes in our body. और जब तक आप लोग फोर्टी इयर्स यानी कि चालीस वर्ष के होते हैं तब तक आपका जो शरीर होता है वह कैसे होता है, बहुत तंदुरुस्त होता है। और आफ्टर फोर्टी इयर्स यानी कि चालीस वर्ष के बाद समय अनुसार शरीर में क्या होता है बच्चों, परिवर्तन होता है। क्या होता है, ग्रेजुअली यानी धीरे धीरे आपके शरीर में ग्रेजुअली क्या होता है, धीरे धीरे परिवर्तन होता है। कैसा परिवर्तन, ग्रेजुअली आई साइट्स यानी कि आई साइट यानी कि हमारी जो देखने की दृष्टि होती है वह कैसी होती है, बिकम्स वीक। वो कैसे होने लगती है, जो हम लोग हमारी वह जो देखने की दृष्टि होती है वह क्या होने लगती है, कमी होने लगती है। धीरे धीरे आंखों से अस्पष्ट दिखने लगता है क्योंकि आपकी उम्र होने लगती है। इसीलिए चालीस वर्ष के बाद आपको आँख की प्रॉब्लम होने लगती है। आपको जो चीज़ें होती है वह कैसे दिखती है, अस्पष्ट स्वरूप से दिखने लगती है। उसके बाद हेयर स्टार्ट टर्निंग ग्रे। उसके बाद क्या होने लगता है, जो आपके बाल होते हैं वह सफ़ेद होने लगते हैं, टर्निंग ग्रे यानी कि वह सफ़ेद होने लगते हैं क्योंकि आपकी आयु होने लगती है। In old age the body's strength decreases further. देखो क्या होने लगता है अभी, जो आयु बढ़ने के कारण शरीर की शक्ति क्या हो जाती है, धीरे धीरे कम होने लगती है। स्ट्रेंथ डिक्रीजेस, जो आपकी शक्ति होती है वो भी पहले की तरह नहीं लगती है, रहती है, वह धीरे धीरे क्या होती है, कम होती है। Hearing and memory become weaker. और उसके बाद हियरिंग यानी कि कानों से स्पष्ट सुनाई नहीं देता है, और मेमोरी यानी कि हमारा जो हमारी जो स्मरण शक्ति है वह क्षीण होने लगती है। वीकर यानी कि क्षीण होना, कम होना। क्या हो जाती है, हमारी जो सुनने की क्षमता है वो भी कम हो जाती है, दिखने भी अस्पष्ट स्वरूप से हमें लगता है। और उसके बाद जो सुनना है वह कैसे, जो कानों में स्पष्ट सुनाई नहीं देता है, और उसके साथ ही साथ स्मरण शक्ति भी क्षीण होने लगती है। टीथ बिगिन टू फॉल। और उसके बाद क्या होने लगता है, जो बहुत सारे लोग होते हैं उस उनके दांत भी गिरने लगते हैं क्योंकि उनकी एज अब बढ़ती जाती है। We sleep less and develop various disorders. और उसके बाद क्या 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 होने लगता है? नींद भी बहुत कम आने लगती है, उन लोगों को नींद नहीं आने आती है और अलग विभिन्न प्रकार के रोग उन्हें होते हैं। और वन डे डेथ ऑकर्स, और एक दिन क्या हो जाता है, उनकी डेथ हो जाती है। क्या हो जाती है? उनकी डेथ। यदि हम लोग 40 वर्ष तक कैसे रहते हैं, बहुत तंदुरुस्त रहते हैं, और 40 वर्ष के बाद हमारी उम्र हो जाती है, हम लोग बुढ़ापे में चले जाते हैं। उसके लिए हमें, उसके वजह से क्या हो जाता है बच्चों, हमें दिखना भी अस्पष्ट स्वरूप से लगता है, उसके बाद अच्छे से सुनाई नहीं देता है, और क्या हो जाता है, खाना भी ज़्यादा हजम नहीं होता है। और क्या होता है, उन लोगों को ज़्यादातर नींद भी नहीं आती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उनकी उम्र अभी बढ़ने लगती है। ओके, अभी हम लोग पार्ट थ्री में फिर से यह लेसन देखेंगे। Okay, thank you.